नमस्कार दोस्तों, बृहस्पति देव को मान सम्मान और सुख समृद्धि का देवता माना जाता है। इन्हीं की कृपा से व्यक्ति को धन दौलत और शोहरत मिलती है। अगर आप रुपए पैसों की तंगी से जूझ रहे हैं तो आपके लिए गुरुवार के टोटके कारगर साबित हो सकते हैं। दरअसल jyotish shastra में केले के पेड़ की जड़ का एक ऐसा उपाय बताया गया है जिसे करने के बाद भिखारी भी राजा बन सकता है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको केले के पेड़ की जड़ से ऐसे उपाय बताएंगे जिन्हें करने से आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी। तो आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में। धन प्राप्ति और सुख समृद्धि के लिए गुरुवार के दिन नहा धोकर पीले वस्त्र पहने या फिर आप अपने पास पीला रुमाल भी रख सकते हैं। इस उपाय में आपको केले के पेड़ की जड़ लेनी होगी और चुपचाप इसे गंगा जल से धोकर पीला धागा बांधकर उसे अपनी तिजोरी या पर्स में हमेशा रख लें। बता दें कि जब आप ये करेंगे तो आपको कोई भी टोके नहीं। अगर ये पेड़ किसी के घर में है तो आप उसे पहले ही बता सकते हैं, जिससे आपको इस कार्य को करते समय ना कोई देखे और ना ही कोई टोके। बिल्कुल चुपचाप से ही आपको ये करना है। यदि उस दिन गुरु पुष्य नक्षत्र का योग हो तो फिर कहना ही क्या है। jyotish shastra के अनुसार जो लोग गरीबी से छुटकारा पाना चाहते हैं उन्हें गुरुवार के दिन अपने पर्स या तिजोरी में केले के पेड़ की जड़ रखनी चाहिए। इससे विष्णु भगवान की आप पर कृपा होगी। अगर आप गुरुवार के दिन इंटरव्यू देने जा रहे हैं या किसी महत्वपूर्ण काम के लिए घर से बाहर निकल रहे हैं तो अपनी जेब में पीला रुमाल अवश्य रखें। इससे आपको कार्य में सफलता मिलेगी। धन प्राप्ति एवं मान सम्मान के लिए गुरुवार के दिन अपने पर्स में बृहस्पतिवार देव का यंत्र रखें। इससे आपके रुके हुए कार्य बनने लगेंगे। अगर आप नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं तो आज के दिन भोजपत्र पर हल्दी से बृहस्पति यंत्र बनाएं। अब इसे मोड़कर अपने पास रख लें। ऐसा करने से आपका काम बन जाएगा। जिन लोगों की कुंडली में गुरु कमजोर हैं उन्हें बृहस्पतिवार के दिन पुखराज रत्न पहनना चाहिए। अगर आप रत्न नहीं खरीद सकते तो पीले कपड़े में केले के पेड़ की जड़ भी बांध सकते हैं। गुरुवार के दिन स्नान के बाद पीले वस्त्र धारण करने एवं बृहस्पति देव की पूजा करने से भाग्य बलवान होता है। इससे व्यक्ति को मान सम्मान की प्राप्ति होती है। बृहस्पति देव की कृपा पाने के लिए गुरुवार की सुबह नहाने के बाद केले के पेड़ में जल चढ़ाना चाहिए। इसमें चुटकी भर हल्दी और थोड़ा गुड़ अवश्य लें, इससे शुभ फल मिलेगा। बृहस्पति देव को गुड़ और भीगी हुई चने की दाल चढ़ाने से गुरुदेव की कृपा होती है।
जो लोग घर में समृद्धि चाहते हैं उन्हें गुरुवार के दिन घर के मुख्य द्वार पर हल्दी से स्वास्तिक बनाना चाहिए। इससे घर में सकारात्मकता आएगी। जिन लोगों की शादी नहीं हो रही उन्हें गुरुवार का व्रत रखना चाहिए। साथ ही एक पीले रेशमी कपड़े में हल्दी बांधकर नदी में प्रवाहित करनी चाहिए। इससे जल्द ही आपका विवाह हो जाएगा। kundli tv डेस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।